सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel की तरफ से नव वर्ष की शुभकामनाएँ। आप सभी का 2021 मंगलमय हो। सभी दीदियों, आप लोग ध्यान दीजिए, आपके लिए, जी हाँ, खासकर दीदियों के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है। जी हाँ, क्योंकि हमारे ग्रामीण महिलाओं में बहुत ही गरीबी है। हम लोग को योजनाएँ आती हैं और चली जाती हैं, पता भी नहीं लगता है। तो आइए जानते हैं Prerana tv Channel के माध्यम से नई योजनाओं के बारे में। जी हाँ, प्रेरणा योजना पुरस्कार। आइए जानते हैं प्रेरणा योजना पुरस्कार है क्या, इसके बारे में इस विस्तार से। प्रेरणा योजना से लोगों के जीवन में आएगी खुशहाली। जी हाँ, प्रेरणा योजना से लोगों के जीवन में आएगी खुशहाली। तेजी से बढ़ रही जनसंख्या पर अंकुश लगाने और जच्चा बच्चा के बेहतर स्वास्थ्य के लिए स्वास्थ्य विभाग ने विशेष पहल की है। उच्च प्रजनन दर को नियंत्रित, जी हाँ, नियंत्रित कर परिवार में खुशहाली लाने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने प्रेरणा, जी हाँ, स्वास्थ्य विभाग ने प्रेरणा योजना की शुरुआत की है। Prerana tv Channel के माध्यम से जानिए प्रेरणा योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत 19 वर्ष से अधिक उम्र में लड़कियों की शादी करने और दो बच्चों के जन्म के बीच तीन वर्ष का अंतराल रखने पर संबंधित परिवार को आर्थिक सहायता दिए जाने का प्रावधान किया गया है। वैसे भी दीदी अब तो पाँच साल तक लोग बाद ही दूसरा बच्चा करते हैं। जनसंख्या स्थिरता कोष द्वारा प्रायोजित प्रेरणा योजना को लागू करने के संबंध स्वास्थ्य विभाग की ओर से जिला पदाधिकारी सह अध्यक्ष जिला स्वास्थ्य समिति को भेजा गया है। बताया गया है कि बिहार में लड़कियों की शादी, जी हाँ, औसतन सत्तर दशमलव दो वर्ष में हो रही है। बारह प्रतिशत ऐसी महिलाएँ हैं जो उन्नीस वर्ष से पहले मां बन जाती हैं। इन पहलुओं को देखते हुए सही उम्र शादी, शादी के बाद पहले बच्चे में विलंब, पहले और दूसरे बच्चे में, जी हाँ, पहले और दूसरे बच्चे के बीच स्वास्थ्य अंतराल और दो बच्चों के बाद परिवार कल्याण के स्थायी उपाय अपनाए जाने को बढ़ावा।
देने के उद्देश्य से प्रेरणा योजना की शुरुआत की गई है। प्रेरणा योजना का लाभ लेने को, जी हाँ, प्रेरणा योजना का लाभ लेने को ये होंगे योग्य। प्रेरणा योजना का लाभ उठाने के लिए शादी के समय लड़की की उम्र उन्नीस वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए। शादी के कम से कम दो वर्ष बाद पहला बच्चा होना चाहिए। इन दोनों शर्तों को पूरा करने की स्थिति में प्रेरणा योजना का लाभ उठाया जा सकता है। पात्रता पूरी करने की स्थिति में लड़की जन्म लेने पर बारह हज़ार, जी हाँ, लड़की जन्म लेने पर बारह हज़ार रुपये और लड़का जन्म लेने पर दस हज़ार रुपये सरकार की ओर से दिया जाएगा। पहले और दूसरे बच्चे के बीच कम से कम तीन वर्ष का अंतराल होने और दंपति में से किसी एक के द्वारा दूसरे बच्चे के जन्म के एक साल के अंदर नसबंदी कराने की स्थिति में दूसरा बच्चा लड़की होने पर सात हज़ार और लड़का होने पर पाँच हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। एक बार फिर सुने, दूसरा बच्चा लड़की होने पर सात हज़ार और लड़का होने पर पाँच हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। उच्च प्रजनन दर को नियंत्रित कर परिवार में खुशहाली लाने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने प्रेरणा योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत 19 वर्ष से अधिक उम्र में लड़कियों की शादी करने और दो बच्चों के जन्म के बीच तीन वर्ष का अंतराल रखने पर संबंधित परिवार को आर्थिक सहायता दिए जाने का प्रावधान किया गया है। और जानिए कौन से लोग पात्रता होंगे। जी हाँ, दंपति गरीब रेखा से नीचे रहने वाले परिवार से संबंधित हो। जी हाँ। दूसरा है, महिला की आयु तीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। तीसरा है, लड़की की शादी उन्नीस साल के बाद होना चाहिए। चौथा है, शादी के कम से कम दो साल के बाद सबसे पहले बच्चे का जन्म हो। पांचवा है, पहले बच्चे के जन्म के कम से कम तीन साल के बाद दूसरे बच्चे का जन्म हो। जी हाँ, इसी तरह छठा है, माता पिता ने या दो, स्व इच्छा से दूसरे बच्चे के जन्म के एक वर्ष के भीतर परिवार नियोजन की स्थायी पद्धति को स्वीकार किया होना चाहिए। जी हाँ, इससे ऐसा हो रहा है कि सरकार ने अधिक संतान न पैदा करने की बीड़ा उठाया हुआ है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है हमारे देश के विकास के लिए। भारत सरकार ने बहुत बड़ी ही योजना चलाई है, प्रेरणा योजना। इस योजना का सभी लोग लाभ उठाएँ। दाम्पत्यों के लिए केंद्रीय सरकार की प्रेरणा योजना है। अधिक संतान, अधिक खर्च, अधिक गरीबी। जी हाँ, इस बात का आप भी ध्यान दें दीदी, क्योंकि अधिक संतान होने से ही नहीं विकास होता है, अधिक खर्च भी होते हैं। और आज के इस महँगाई के ज़माने में अधिक संतान पैदा ही करने की बड़ाई नहीं होती, उनकी परवरिश भी करनी पड़ती है। अच्छा, अगर आप पढ़ाएँगी लिखाएँगी, अच्छे स्कूल में दाखिला कराएँगी, अच्छा संस्कार देंगी, घर देंगी, परिवार देंगी, तो आपको कम से कम दो बच्चे ही करना चाहिए। हम दो हमारे दो, एक लड़का एक लड़की, या दोनों लड़के या दोनों लड़की, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लड़का लड़की एक समान, ये हमारा नारा है। आप सभी से निवेदन है, सभी दीदियों से, कि इस योजना का लाभ सभी लोग उठाइए। Prerana tv Channel से जुड़ जाइए। इस योजना का लाभ आपने नहीं उठाया तो आपने जीवन में कुछ नहीं किया। भारत सरकार जो ये योजना चला रही है, काफ़ी खुश खबरी आप लोग के लिए है, खुशहाली आप लोग के लिए है। हम दो हमारे दो, ये हमारा नारा है। भारत देश को आगे बढ़ाना है, जनसंख्या वृद्धि को कम करना है, क्योंकि छोटा परिवार सुखी परिवार। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दे। एक बार फिर बोलती हूँ दीदी, हम दो हमारे दो, छोटा परिवार सुखी परिवार। धन्यवाद। सभी दीदियों से अनुरोध है, हमारे Prerana tv Channel को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब कराइए भी। ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप लोग के पास हम हमारे थ्रू।